फैन के फैन को देखने के लिए क्रेजी हैं हम डिरेक्टर मनश्रमा की फिल्म फैन एक फ्रिलर मूवी है फैन में शारूख हां डबल रोल करते नज़र आ रहे हैं एक रोल सुपर स्टार का तो दुसरा फैन का फिल्म में यंग फैन का करिदान मिभाने के लिए शारूख ने वी एफ एक्स तकनीक का सहरा लिया है ताकि वो उसमें यंग दिख सके वेशे वो बुढ़े तो नहीं हुए हैं लेकिन फिर भी अभी भी हैं जवां फिल्म में शारूख खान के एपोजिट मॉडल वलुशा ड लगावकर है फैन को आदे तो चौपड़ा प्रोडूस कर रहे हैं जहां शारूख की फिल्म एक बॉलीवूर्ड सुपरस्टार और उनके हर से ज्यादा दीवाने हमशकल प्रसंसंग की कहानी है महीं तब फैन एक ऐसे विक्ति की कहानी है जो अपने पसिंजिंदा बास्के बॉल खिलाड़े का पीछा करते रहते हैं इस फिल्म में काफी भागम भाग दिखाया गया है और फैन्स के दिवानगी भी जो असल जिंदगी से काफी अलग है कई बार इसे हकीकत में बदलते देर भी नहीं होती कुछ ऐसी ही कहानी फैन लेकर आया है फैन को देखनी के ल जोटे होते हैं कही नहीं पर हम को ऐसा लगता है म किसी कितरा लगता है मैं छोटा था मुझे लगता था में कुमार गौरव कितरा लगता हूं and I remember Bangalore में जब लवस्टोरी रिलीज हुई थी तो सब लोग मुझको एक रचेक शर्ट में देखक कुमार गौरव बोलते था was Kumar Gaurav and tell him, not I didn't tell him ever. But it was really, really nice that I looked like someone and I felt I was as good looking as Kumar Gaurav. When I was a little bigger, I feel like I can be like Al Pacino. Then I felt like my eyes have un Recalibed, so I got myself glasses, got it turned. Now at the age of 50 I look like my father, and they will come in time in my life when I will be very proud to look like myself. So, there is nothing wrong in thinking you look like someone. and as long as those people inspire you to do good things so हमारी जो फैन फिल्म है वो एक लड़के के बारे में जो समझता है वो एक मुवी स्टार आरेन खन्ना की तरह लगता है and then what happens to him in his life वोलीवोड की और भी खबरों के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए